नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका L K all in one channel में। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करने जा रही हूँ ओस्टियोआर्थराइटिस और रयूमेटाइड आर्थराइटिस के बारे में। क्या आप जानते हैं कि ओस्टियोआर्थराइटिस और रयूमेटाइड आर्थराइटिस जो है वो एक ही है या अलग-अलग है? तो इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगी कि ओस्टियोआर्थराइटिस और रयूमेटाइड आर्थराइटिस में क्या अंतर है, कैसे हमें पता चलता है कि ये जिससे हम ग्रस्त हैं, जो हमें दिक्कत है वो ओस्टियोआर्थराइटिस की है या रयूमेटाइड आर्थराइटिस की। तो इस वीडियो में मैं आपको ये जानकारी दूंगी कि इन दोनों में क्या समानता है, क्या इन दोनों में अंतर है, क्या ये एक ही है या ये अलग-अलग हैं। तो जानने के लिए मेरे साथ जुड़े रहना है, वीडियो को आपने लास्ट तक देखते रहना है। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना नहीं भूलना है आपने। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आर्थराइटिस है क्या। आर्थराइटिस एक ऐसा रोग है जिसमें जोड़ों में दर्द, अकड़न और सूजन हो जाती है। इस रोग में रोगी के जोड़ों में गांठें बन जाती हैं, इसीलिए इस रोग को हम गठिया भी कहते हैं। गठिए के लगभग सौ से भी ज़्यादा प्रकार होते हैं और इनमें से जो हैं प्रमुख वो हैं दोस्तों gout, osteoarthritis, rheumatoid arthritis, psoriatic arthritis, septic arthritis है, रिएक्टिव आर्थराइटिस है, टेम्पोरल आर्थराइटिस आदि बहुत से प्रकार हैं आर्थराइटिस के। लेकिन ये जो आर्थराइटिस है ये प्रमुख मैंने आपको बताए हैं कि ये प्रमुख हैं बाकी सब में से। दोस्तों, इसकी उत्पत्ति जो है वो कैसे होती है? ओस्टियोआर्थराइटिस जो है वो बढ़ती उम्र के कारण जोड़ों में जो मौजूद कार्टिलेज होता है उसके घिसने के कारण होने वाला गठिया है। ओस्टियोआर्थराइटिस में जोड़ों में मौजूद कार्टिलेज घिस जाता है, जिस कारण जोड़ में हलचल होने पर भी जोड़ की हड्डियां जो हैं वो आपस में रगड़ खाती हैं और दर्द का कारण बन जाती हैं। अब ये जो आर्थराइटिस है ये ज़्यादातर उन्हीं जोड़ों में होता है जिन जोड़ों पर शरीर का ज़्यादा भार आता है, जैसे घुटनों को जोड़ कह ले कह सकते हैं हम दोस्तों, कूल्हे का जोड़ जिसे हम हिप जॉइंट कहते हैं, उसमें ये जो ओस्ट ओस्टियोआर्थराइटिस की समस्या है वो ख़ास तौर पे घुटने के जोड़ में और कूल्हे के जोड़ में आता है। जबकि दोस्तों जो रयूमेटाइड आर्थराइटिस है ये एक ऐसा गठिया है जिसमें शरीर की रक्षा प्रणाली जो है, शरीर की रक्षा प्रणाली शरीर के जोड़ों को ही नुकसान पहुंचाने लग जाती है। अर्थात रयूमेटाइड आर्थराइटिस एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होता है दोस्तों। रयूमेटाइड आर्थराइटिस में जब शरीर की रक्षा प्रणाली शरीर के जोड़ों पर आघात करती है तो उन जोड़ों में दोस्तों द्रव इकट्ठा हो जाता है और इन जोड़ों में सोजिश जो है वो आने लगती है। रयूमेटाइड आर्थराइटिस में बड़े जोड़ भी प्रभावित होते हैं, परंतु ज़्यादातर छोटे जोड़ जैसे हाथों की उंगलियों के जोड़ आदि ये प्रभावित होते हैं।
अब दोस्तों ये जो रोग को उत्पन्न करने वाले कुछ कारक मैं आपको बताऊंगी कि कौन से वो कारक हैं। सबसे पहले तो हम लिंग की बात करें तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ओस्टियोआर्थराइटिस और रयूमेटाइड आर्थराइटिस जो है दोनों ही पुरुषों के मुकाबले महिलाओं में अधिक होते हैं। उम्र की अगर मैं बात करूं तो ओस्टियोआर्थराइटिस जो है वो ज़्यादातर 50 साल के बाद ही होता है, परंतु ये जो रयूमेटाइड आर्थराइटिस है दोस्तों इस जो है किसी भी उम्र में हो सकता है। अब इसमें वंश परंपरा जो है वो भी दोस्तों शामिल होती है। अगर किसी परिवार के ब्लड रिलेशन में, अगर किसी परिवार के ब्लड रिलेशन में कोई है, यानी कि माता-पिता या भाई-बहन को रयूमेटाइड आर्थराइटिस की समस्या है, तो उसे भी रयूमेटाइड आर्थराइटिस होने की संभावना बढ़ जाती है। मैं ये नहीं कह रही कि उसको पक्का ही रयूमेटाइड आर्थराइटिस जो है वो समस्या से जूझेगा, पर संभावना जो है उसको ये दिक्कत होने की बढ़ जाती है। जबकि दोस्तों ओस्टियोआर्थराइटिस का वंश परंपरा से कोई भी लेना देना नहीं है, कोई भी संबंध नहीं है। ओस्टियोआर्थराइटिस होने का खतरा तब बढ़ जाता है जब किसी को गाउट, मधुमेह जैसी दिक्कत हो या वज़न बहुत ज़्यादा हो या जोड़ पर चोट से क्षति पहुंची हो। अब दोस्तों मैं बताऊंगी इनके लक्षण क्या-क्या होते हैं। ओस्टियोआर्थराइटिस उम्र के कारण जोड़ों के घिसने के कारण होने वाला गठिया है। दोस्तों इसमें केवल उसी जोड़ में दिक्कत होती है जिसको ओस्टियोआर्थराइटिस ने प्रभावित किया हो, और पूरे शरीर में इससे कोई भी आपको समस्या नहीं होती है, दिक्कत नहीं होती है। ओस्टियोआर्थराइटिस में जोड़ों के पास त्वचा के नीचे छोटी-छोटी सी गांठें बन जाती हैं, पर दोस्तों ये जो गांठें रयूमेटाइड आर्थराइटिस की गांठों से अलग होती हैं। ओस्टियोआर्थराइटिस में जोड़ों में हलचल होने से आवाज़ भी आती है, पर दोस्तों रयूमेटाइड आर्थराइटिस में जोड़ों के अलावा बाकी शरीर भी आपका प्रभावित हो सकता है। इसमें फेफड़े, हृदय आदि भी प्रभावित होते हैं। दोस्तों रयूमेटाइड आर्थराइटिस के शुरुआती लक्षणों में थकावट, हल्का बुखार, मांसपेशियों में दर्द जो है ये प्रमुख हैं। रयूमेटाइड आर्थराइटिस की दिक्कतें पुरानी होने पर प्रभावित व्यक्ति के जोड़ों के आसपास त्वचा के नीचे गांठें बन जाती हैं। तो ये जो गांठें बनती हैं इन्हें हम रूमेटाइड नोड्यूल्स भी कहते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बताऊंगी कि प्रभावित जोड़ जो है वो कौन से होते हैं। रयूमेटाइड आर्थराइटिस की शुरुआत जो है वो छोटे जोड़ों से होती है, जैसे उंगलियों के जोड़ हो गए, पैरों की उंगलियों के जोड़ हो गए दोस्तों, और बाद में बड़े जोड़ जैसे घुटनों का जोड़, एडी का जोड़ आदि को भी ये प्रभावित कर सकती है। रयूमेटाइड आर्थराइटिस में शरीर के दोनों ओर के जोड़ एक ही समय पर प्रभावित होते हैं।
पर दोस्तों, ओस्टियोआर्थराइटिस में शरीर के दोनों ओर के जोड़ एक ही समय पर एक जैसे ही प्रभावित नहीं होते हैं। अर्थात ओस्टियोआर्थराइटिस में शरीर का एक तरफ का जोड़ ज़्यादा और एक तरफ का जोड़ कम प्रभावित हो सकता है। जैसे एक तरफ का घुटना ज़्यादा दर्द करे और आवाज़ कर सकता है, दूसरी तरफ का घुटना कम दर्द करे और आवाज़ कर सकता है। दोस्तों, डॉक्टर कैसे पहचान लेते हैं कि किस समस्या से ग्रसित हैं आप, ओस्टियोआर्थराइटिस से या रयूमेटाइड आर्थराइटिस से? अब ओस्टियोआर्थराइटिस में डॉक्टर को शारीरिक परीक्षा करने से प्रभावित जोड़ में टेंडरनेस, सूजन, अकड़न का पता चल जाता है। गति करने पर जोड़ से आवाज़ आती है। ओस्टियोआर्थराइटिस में x ray, CT scan, MRI कराने पर कार्टिलेज की क्षति का पता चलता है। पर दोस्तों, रयूमेटाइड आर्थराइटिस में डॉक्टर को शारीरिक परीक्षा करने से प्रभावित जोड़ में सूजन, अकड़न और टेंडरनेस का पता चल जाता है। रूमेटाइड नॉड्यूल्स का भी पता चल जाता है जब वो शारीरिक परीक्षा करता है। रूमेटाइड आर्थराइटिस में एक्सरे, सीटी स्कैन, एमआरआई रोग के कारण हुई जोड़ की क्षति का पता लगाने के लिए करते हैं। अब रूमेटाइड आर्थराइटिस में खून की जांच करने पर ईएसआर, सी रिएक्टिव प्रोटीन का स्तर जब बढ़ा हुआ होता है, रयूमेटाइड आर्थराइटिस में खून की जांच में रूमेटाइड फैक्टर और एंटी-सीसीपी भी पाया जाता है। मैं आशा करती हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छी लगी होगी और आपको समझ आ गया होगा कि ओस्टियोआर्थराइटिस में और रयूमेटाइड आर्थराइटिस में क्या अंतर है। प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए सबके साथ। और हाँ दोस्तों, L K all in one channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अच्छी और बेहतर जानकारी के लिए देखते रहिए L K all in one channel. धन्यवाद दोस्तों।